Hello students, I am your business studies teacher Navdeep. I started directing chapter in my previous videos. Today we will do leadership topic of chapter directing and process of communication. So let's start. Leadership. What is the meaning of leadership? Leadership word बना है लीडर से। लीडर होता है जो सबको लीड करता है, नेतृत्व करता है सबका। तो leadership एक प्रोसेस होती है जो वर्कर्स या एम्प्लॉयज़ के बिहेवियर को इन्फ्लुएंस करने का काम किया जाता है, जिसमें इन्फ्लुएंस मतलब प्रभावित। leadership एक ऐसी प्रोसेस है जिसमें कोई लीडर अपने फॉलोअर्स, बाकी एम्प्लॉयज़ को लीड करता है कि उनको काम कैसे करना है, उनको इन्फ्लुएंस करता है, प्रभावित करता है, उनको एक रास्ता दिखाता है कि एक स्पेसिफाइड गोल को कैसे अचीव करना है। ये होती है leadership की प्रोसेस। ये जो प्रोसेस है इसमें कुछ एलिमेंट्स होते हैं, वो कौन-कौन से होते हैं। ये प्रोसेस होती है इन्फ्लुएंस की, प्रभावित करने की सबको। और ये जो इन्फ्लुएंस होता है ये किसी कॉमन गोल को अचीव करने के लिए होता है। ऐसे ही नहीं किसी को इन्फ्लुएंस किया जाता, इसलिए किया जाता है ताकि कॉमन गोल को अचीव किया जा सके। और अगर कोई पर्सन खुद को ही इन्फ्लुएंस कर रहा है उसको हम leadership नहीं बोलेंगे। इन्फ्लुएंस कोई एक पर्सन बाकियों को करेगा अगर, तो उसको हम leadership बोलेंगे। कम से कम दो या उससे ज़्यादा जितने मर्जी पर्सन्स यहाँ पे हो सकते हैं। और ये जो इन्फ्लुएंस है वो इसलिए होता है ताकि लोग कोऑपरेशन से, अपनी मर्ज़ी से कोऑपरेशन से काम करें, ठीक है, ना कि उनसे धक्के से कोऑपरेशन उनमें लेके आया जाए, ऐसा कुछ नहीं होता इसमें। Now features of leadership. Leadership में क्या होता है कि एक जो इंडिविजुअल है उसको, एक leadership एक एबिलिटी होती है लोगों को इन्फ्लुएंस करने की। leadership लोगों के बिहेवियर में चेंज लेके आती है और leadership शो करती है कि लीडर और उसके फॉलोअर्स में कैसी इंटरपर्सनल रिलेशनशिप है। leadership की जाती है कॉमन गोल को अचीव करने के लिए और ये एक कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस है। कॉन्टीन्यूअस प्रोसेस का क्या मतलब हुआ? ये नहीं कि एक बार किसी को इन्फ्लुएंस कर दिया तो बस दोबारा करने की ज़रूरत ही नहीं है। टाइम टू टाइम एम्प्लॉयज़ को लीड करना पड़ता है कि उन्हें काम कैसे करना है, उनको इन्फ्लुएंस, उनको प्रभावित करना पड़ता है, ठीक है। अब यहाँ पे तीन स्टाइल है leadership के जिसके थ्रू हम लोगों को, अपने एम्प्लॉयज़ को लीड कर सकते हैं। और टाइम टू टाइम जैसी कंडीशन होती है ना ऑर्गेनाइजेशन में, उसके अकॉर्डिंग तीनों में से किसी भी मेथड को अडॉप्ट किया जा सकता है। फर्स्ट मेथड है ऑटोक्रेटिक leadership, इसको अथॉरिटेटिव भी बोलते हैं। सेकंड है पार्टिसिपेटिव leadership, इसको डेमोक्रेटिक भी बोलते हैं। और थर्ड है फ्री रेन leadership, इसको लेसेस फेयर भी बोलते हैं।
अब ये जो फ़र्स्ट वाला है ना ऑटोक्रेटिक leadership, इसमें क्या होता है, इसमें जो लीडर होता है वो सारी पावर अपने पास रखता है। अगर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऑर्गेनाइजेशन में डिसीज़न लेना है ना, वो खुद से लेगा, वो अपने एम्प्लॉयज़ को पूछता तक भी नहीं, उसके एम्प्लॉयज़ को, सबॉर्डिनेट्स को सिर्फ उसके लिए गए डिसीज़न को मानना होता है, उसके अकॉर्डिंग काम करना होता है। सबॉर्डिनेट्स के पास यहाँ पे कोई पावर नहीं होती, बिना कोई क्वेश्चनिंग किए सबॉर्डिनेट्स को लीडर की बात माननी पड़ती है, जो उसने डिसीज़न ले लिया उसको फॉलो करना पड़ता है। अगर नहीं करते तो सबॉर्डिनेट्स को पेनल्टी भी देनी पड़ती है, फिर उनको पनिशमेंट भी मिलती है। और अगर फॉलो करके वो अच्छा काम करते हैं तो उनको रिवार्ड दिया जाता है। तो रिवार्ड एंड पेनल्टी वाला यहाँ पे सिस्टम चलता है। इसलिए इस मेथड को बॉस सेंटर्ड leadership भी कहते हैं, क्योंकि इसमें बॉस की चलती है। इसकी क्या एडवांटेज है, इससे डिसीज़न जल्दी लिया जा सकता है। अब बॉस को किसी से पूछने की तो ज़रूरत है नहीं, जब कोई डिसीज़न लेना है वो अकेले ही ले सकता है, तो क्विक डिसीज़न मेकिंग है। और यहाँ पे सब कुछ बॉस कर रहा है ना, लीडर कर रहा है, तो लीडर को बहुत ज़्यादा मोटिवेशन की नीड होगी यहाँ पे, उसको सेटिस्फाइड रखना पड़ेगा। और ये वाला मेथड इसलिए अडॉप्ट किया जाता है क्योंकि जो लोअर लेवल पे एम्प्लॉयज़ होते हैं ना, वो सारे लेस कॉम्पिटेंट होते हैं, वो इस एबल नहीं होते कि वो डिसीज़न ले सकें। तो ये भी इसकी इसकी एडवांटेज होगी। और इसमें पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। अगर हमारा गोल ऐसा है ना, अगर आ, मतलब हमारी ऑर्गेनाइजेशन ऐसी है जिसमें हमें स्पीडी डिसीजंस लेने होते हैं, तब ये वाला मेथड अच्छा रहेगा, इसका पॉजिटिव रिजल्ट रहेगा। डिसएडवांटेज क्या है कि जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनमें फ्रस्ट्रेशन आ जाएगी कि हमारी तो सुनी नहीं जाती, हमें दूसरों की ही माननी पड़ती है, उनका जो मोरेल है वो लो हो जाएगा, वो इनिशिएटिव नहीं ले ले पाएँगे किसी काम को करने के लिए, मतलब पहल नहीं कर पाएँगे क्योंकि उनसे तो पूछा ही नहीं जा रहा ना कुछ। पोटेंशियल एंड क्रिएटिविटी जो है सबॉर्डिनेट्स की वो भी यूटिलाइज नहीं होगी। अगर सबॉर्डिनेट्स में पोटेंशियल है भी कुछ अच्छा करने की तो भी वो यूटिलाइज नहीं हो पाएगी, सामने नहीं आ पाएगी, क्योंकि उनको तो कोई काम खुद से करने के लिए कहा ही नहीं जा रहा ना। ना ही सबॉर्डिनेट्स की कोई डेवलपमेंट होगी। डेवलपमेंट तब होती है जब उन वो उनको इनिशिएटिव लिए जा लेने का मौका मिल रहा हो। और ये वाला मेथड तब बेस्ट रहता है जब जो सबॉर्डिनेट्स हैं वो इतने पढ़े लिखे हैं, उनका नॉलेज लेवल इतना नहीं है, तब हम उनको डिसीज़न लेने की पावर नहीं दे सकते। और जब company punishment and fear disciplinary technique को फॉलो कर रही है, इसमें क्या होता है कि वो अपने एम्प्लॉयज़ में डर बिठा के रखना चाहते हैं और अगर वो काम नहीं करते तो उनको पनिशमेंट वगैरह दी जाती है, वो चाहते हैं कि उनके सबॉर्डिनेट्स डिसिप्लिन में रहें, तब ये वाला मेथड सही है। यहाँ पे जो लीडर है वही डोमिनेंट होता है डिसीज़न मेकिंग में, मतलब कोई भी डिसीज़न लेना वही लेता है। अगर ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर ऐसा है तो वहाँ पे ये वाला चीज़ ठीक रहेगी।
सेकंड मेथड है, सेकंड स्टाइल है डेमोक्रेटिव या पार्टिसिपेटिव leadership. इसको ग्रुप सेंटर्ड इसलिए बोलते हैं, इसमें जो लीडर है ना वो सारे जितने भी एम्प्लॉयज़ उसके अंडर हैं सबसे कंसल्ट करता है कि मैं ये वाला डिसीज़न लेने जा रहा हूँ, इसके ऊपर तुम्हारे क्या सजेशंस हैं। उनके सजेशंस को भी ध्यान में रख के फिर एक फ़ाइनल डिसीज़न लिया जाता है। डिसीज़न तो यहाँ पर भी लीडर ही लेगा, पर कंसल्टेशन के साथ लिया जाता है, बाकियों से भी पूछा जाता है यहाँ पे। तो इसके एडवांटेज क्या होगी, अब एम्प्लॉयज़ से भी पूछा जा रहा है तो एम्प्लॉयज़ भी सेटिस्फाइड रहेंगे, उनका मोरेल भी इम्प्रूव होगा, उनकी डिसीज़न मेकिंग एबिलिटी भी इम्प्रूव होगी और उनमें पॉजिटिव एटीट्यूड बना रहेगा। और ये जो लेबर टर्नओवर, लेबर एब्सेंटिज्म है, लेबर छोड़ के चली जाती है, ऐसा भी कुछ नहीं होगा क्योंकि वो भी हैप्पी रहेंगे। और डिसीज़न की क्वालिटी भी इम्प्रूव होगी। अब इतने सारे लोगों से सजेशंस लिए जा रहे हैं तो जो उनमें से पॉजिटिव सजेशंस होंगे उनको अडॉप्ट कर लिया जाएगा। जो लीडर है यहाँ पे उसकी एबिलिटीज़ कई गुना बढ़ जाती हैं क्योंकि उसका साथ देने वाले यहाँ पे बहुत सारे कॉम्पिटेंट सबॉर्डिनेट्स उसके साथ खड़े होते हैं। डिसएडवांटेज क्या है, टाइम कंज्यूमिंग है। अब इतने सारे लोगों से सलाह लेनी पड़ती है तो टाइम तो लगेगा, जिसकी वजह से डिसीज़न डिले हो जाते हैं। और कई बार यहाँ पे पॉजिटिव रिजल्ट नहीं मिलता। पॉजिटिव रिजल्ट क्यों नहीं, कब नहीं मिलता? जब सबॉर्डिनेट्स खुल के इंटरेक्ट नहीं कर रहे हैं लीडर के साथ। जो लीडर है वो अपना काम सबॉर्डिनेट्स को पास कर देता है। तो जब लीडर सबॉर्डिनेट्स के साथ कंसल्ट करता है ना, तो जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनके मन में ऐसा आ सकता है कि जो लीडर है वो खुद कॉम्पिटेंट नहीं है डिसीज़न लेने के अकेला, इसलिए हमसे पूछा जा रहा है। और ये वाला स्टाइल सूटेबल कब रहेगा? जब कंपनी का गोल है कि वह एम्प्लॉयज़ को इंडिपेंडेंस दे और उनका जॉब सेटिस्फेक्शन इंक्रीज़ करे। और दूसरी चीज़, जब लीडर खुद से चाहता है कि वो डिसीज़न मेकिंग में सबॉर्डिनेट्स को भी इंक्लूड करे, और जब जो सबॉर्डिनेट्स हैं अगर वो ऑर्गेनाइजेशन के गोल को एक्सेप्ट कर रहे हैं ना, वो मानते हैं कि हाँ हमें इस गोल को अचीव करना है इकट्ठे होके, तब ये वाला मेथड सूटेबल रहेगा। Last style is free rein और लेसेस फेयर leadership. इसमें क्या होता है, इसमें सारा कुछ सबॉर्डिनेट्स के ऊपर छोड़ दिया जाता है, पूरी तरह से उनको पावर दे दी जाती है कि तुम अपने हिसाब से डिसीज़न ले सकते हो अपने अपने लेवल पे। और ये वाला मेथड कब सूटेबल रहेगा? ये मेथड सूटेबल रहता है जब जो एम्प्लॉयज़ हैं वो काफ़ी ज़्यादा स्किल्ड, एजुकेटेड, नॉलेजेबल हैं, तब उनके ऊपर ये चीज़ छोड़ी जाएगी। एडवांटेज क्या है, अब उनको डिसीज़न मेकिंग पावर मिल गया एम्प्लॉयज़ की, तो जॉब सेटिस्फेक्शन भी उनका इम्प्रूव होगा और मोरेल भी, और मैक्सिमम स्कोप रहेगा यहाँ पे सबॉर्डिनेट्स के डेवलप होने का। एम्प्लॉयज़ की कैपेसिटी और पोटेंशियल फुल्ली यूटिलाइज होगा यहाँ पे। डिसएडवांटेज क्या है, जो सबॉर्डिनेट्स हैं उनको गाइडेंस नहीं मिल पाएगी।
और जो लीडर है उसका कंट्रीब्यूशन भी यहाँ पे कोई भी नहीं रह जाएगा। क्योंकि लीडर का कंट्रीब्यूशन क्यों नहीं रहेगा? क्योंकि सारा काम तो सबॉर्डिनेट्स के ऊपर ही छोड़ दिया ना तो ये डिसएडवांटेज होगी। Now communication what is mean by communication communication का मतलब होता है आइडियाज़ को एक्सचेंज करना व्यूज़ को एक्सचेंज करना इंस्ट्रक्शंस को एक्सचेंज करना दो या दो से ज़्यादा पर्सनस के बीच में अलग अलग मीन्स के थ्रू अब सिर्फ हम बोल के ही नहीं अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज कर सकते स्पोकन वर्ड्स के अलावा रिटन वर्ड्स कुछ लिख के भी हम अपने आइडियाज़ को एक्सचेंज कर सकते हैं। डायग्राम्स पिक्चर्स ग्राफ्स के थ्रू भी हम अपने आइडियाज़ एक्सचेंज कर सकते हैं और जेस्टर्स के थ्रू भी। जेस्टर्स मतलब हाव भाव एक्सप्रेशंस के थ्रू भी। ये टू वे प्रोसेस होती है। इसमें एक सेंडर और एक रिसीवर दोनों पर्सन होते हैं। ऐसे नहीं काम चलता कि एक पर्सन अकेला बोली जाए और उसकी कोई सुनने वाला ना हो तो उसको communication नहीं बोलेंगे। अब communication की प्रोसेस देखो। यहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले सेंडर होता है। सेंडर वो पर्सन होता है जिसके माइंड में सबसे पहले कोई आइडिया आता है जो वो किसी दूसरे तक पहुंचाना चाहता है। वो होता है सेंडर। फिर सेंडर के माइंड में जो आइडिया आया, उसको मैसेज के फॉर्म में वो शेयर करना चाहेगा, उसका जो कंटेंट होगा ना उस आइडिया को, उसको मैसेज बोलते हैं, जिसको वो शेयर करना चाहता है रिसीवर के साथ। फिर इनकोडिंग अब जो उसका मैसेज है, वो उसको लिख के या बोल के जिस भी फॉर्म में उसको एक्सप्रेस करेगा, वो होता है इनकोडिंग चाहे वो जेस्टर्स की फॉर्म में करे। फिर उसके बाद मीडिया जब उसने, जैसे मान लो कि मैंने रिटन फॉर्म में देना था तो मैंने लिख लिया अपना मैसेज अब मैं उसको किसके थ्रू सेंड करूँगी रिसीवर तक? मेल करूँगी या फिर टेलीफोनिकली या फिर व्हाट्सएप के थ्रू जैसे भी, वो मीडिया हो जाएगा कि जिस मीडियम के थ्रू मैं उसको ट्रांसमिट करूँगी अपने मैसेज को। फिर है डिकोडिंग अब जैसे मैंने किसी को सेंड किया व्हाट्सएप पे तो उस पर्सन ने उस मैसेज को रीड किया। मैंने इंग्लिश में <coughs> टाइप करके भेजा इंग्लिश लैंग्वेज में, उस पर्सन ने उसकी डिकोडिंग की। डिकोडिंग मीन्स वो पर्सन पंजाबी में ज़्यादा कंफर्टेबल था, उसने इंग्लिश से पंजाबी में अपने माइंड में उसको ट्रांसलेट किया। तो ये हो गया डिकोडिंग मैसेज को समझने के लिए। देन रिसीवर डिकोडिंग की पता लग गया आपको क्या होता है? ये एक प्रोसेस होती है, फिर रिसीवर रिसीवर वो पर्सन है जिसको मैसेज मिलेगा और वो उस मैसेज को समझेगा। फिर है फीडबैक जब रिसीवर को मैसेज मिल गया, उसने समझ लिया तो वो रिस्पॉन्स देगा ना। जैसे आपको किसी ने मैसेज सेंड किया, पढ़ लेते हो, फिर आप रिप्लाई करते हो, वो होता है फीडबैक सेंडर के पास जो जाता है। और फीडबैक के बाद communication प्रोसेस एंड हो जाती है। कई बार बीच में एक और एलिमेंट आता है, वो होता है नॉइज़ जैसे मान लो कि आ, मैंने किसी को फ़ोन के थ्रू मैसेज देना था तो बीच में लाइन डिस्कनेक्ट हो गई या लाइन बिज़ी हो गई ऐसा कुछ हो गया या मैंने व्हाट्सएप पे मैसेज सेंड किया उस पर्सन का नेट ही।
ख़त्म हो गया, नेट रिचार्ज ही नहीं रहा उसका, ऐसा कुछ। या मैं फ़ोन पे किसी के साथ बात कर रही हूँ तो बहुत ज़्यादा लाउड नॉइस हो रही है, जिससे मेरा मैसेज उस तक नहीं पहुँच पा रहा। तो ये नॉइस वाला एलिमेंट भी कई बार प्रेजेंट होता है, ये हमेशा नहीं होता पर सम टाइम होता है। So this is the process of communication. Now in my next video we will do some other topics that are types of communication, formal or informal. So for today this is okay. If my video is understandable to you, then you can like, share and subscribe. Keep revising. Thank you.